हेलो गुड मर्निंग डियर स्टुडंट्स अवर सब्जेक्ट इस हिंदी प्रवेश्रिका स्टांडर्ड टू उसमें हमें आज सिखना है श्वर में आ आज हमें क्या सिखना है स्वर में आ तो यहाँ पे लिखा है पड़ो और रंग बरो तो आ से क्या होता है आम आ से आम ए आम का पिक्चर है तो यहाँ पे लिखा है आम तो यहाँ नीचे आ को ट्रेस और राइट करना है तो आ से क्या होगा आम आम को इंगलिश में मैंगो कहें तो इंग्लिश में आमको क्या कहेंगे mango, mango याने की आम, फिर आ से क्या होता है आइना, आ से आइना, तो यहाँ पे नीचे आ को trace and ride करना है, तो क्या होगा आ से आइना, फिर आइना को इंग्लिश में mirror कहते हैं, आइना को इंग्लिश में क्या कहेंगे, mirror, mirror, mirror यानी की आइना, यहाँ पे लिखा है पड़ो और लिखो, read and write, आ, आ, तो यहाँ पे आ को trace and write करना है, फिर यहाँ तक आ लिख देना है, यहाँ पे भी आ को trace and write करना है फिर यहाँ तक आ लिख देना है फिर नीचे लिखा है पड़ो और लिखो Read and write तो यहाँ पे लिखा है का, खा, गा, गा, चा, छा, जा, जा, टा, ठा, डा, डा, अना, ता, ठा, दा, धा, ना, पा, भा, भा, बा, बा, मा, या, रा, ला, वा, शा, शा, सा, हा, शा, ग्ण्या, त्रा, स्रा तो यहाँ पे लिखा है का, तो नीचे का को trace and write करना है फिर यहाँ का लिख देना है खा को trace and write करना है फिर यहाँ खा लिख देना है गा को trace and write करना है फिर नीचे घा लिख देना है चा को ट्रेसें राइट करना है फिर नीचे चा लिख देना है ठा को ट्रेसें राइट करना है फिर नीचे ठा लिख देना है ठा को ट्रेसें राइट करना है फिर नीचे ठा लिख देना है ठा को ट्रेसें राइट करके नीचे ठा लिख देना है झाकोट्रेसम राइट करके नीचे मा लिख देना है या को ट्रेसें राइट करके नीचे यात लिख देना है रा रा को ट्रेसें राइट करके नीचे रा लिख देना है ला ला को ट्रेसें राइट करके नीचे ला लिख देना है वा वा को ट्रेसें राइट करके नीचे वा लिख देना है शा शा को ट्रेसें राइट करके नीचे शा लिख देना है टो आज के लिए बस इतना साई और आप सब इस्टूडंट्स को हिंदी प्रविश्रिका बुक में ए स्वर्मे आ जो मैंने आज तिखाया वो आपको ए पूरा वन पेज यहां तक आपको हिंदी प्रविश्रिका बुक में लॉन एन राइट करना है ओके और जैसे होंगर खो जाए तो मुझे मेरे वाटसेप में सेंड कर देना गुड़ बाई